पटना सिटी के सबलपूर प्राथमिक स्वास्थ केंदर में आशा कारेकरताओं ने ताला जर करें पिछले 12 जुलाई से अनिशित कालीन धर्णे पर बैठी हुई है आज आशा कारेकरता ने गहरी निंद में सोई सरकार थाली पीट कर जगाने का काम किया है और सरकार से अपनी नौ सूत्री मांगों को पूरा करने की मांग की है वही सरकार और स्वास्थ बिभाग के खिलाफ नारे बाजी भी की है बताते चले कि आशा कारेकरताओं के बिरोद में कारण पूछने पर राजी के पूरे समुदाय स्वास्थ सेवा केंद का बुड़ा असर पड़ा है ग्रामीन छेत्र से आए मरीज अस्पताल को बंद दे कर निरास लोट रहे है आशा कारेकरताओं का कहना है कि वर्ष 2019 से अब तक की बकाई राशी का भुकतार नहीं किया गया है और नाही बीतन में बिधि की गई है साथी सरकारी शेवक का दरजा दिया है आशा कर्मियों का कहना है कि देजश्वी यादब का कहना था कि जब स्वास्त मंत्री बनेंगे तो उनकी अमाया को दूर करेंगे पर आज तक आशा कर्मियों की नौ सुत्री मांगों को पुरा नहीं किया गया है आशोकर्मी ने कहा कि जब तक उनकी मांग पूरी नहीं होगी तब तक धर्णा प्रदशन कर सरकार से अपनी लड़ाई लड़ेंगे आशोकर्मी जहां अपनी मांग पर अरे हैं वह सरकार भी उनके मांगों को मनाने को तयार नहीं है ऐसे में आर्थिक रूप से कमजोर और गरीब मरीजों की परिशानी बढ़ गई है निदी सिंग के साथ टीम की रिपोर्ट हम लोग है कि हम लोग को सरकारी सेवे भोसित करें और हम लोग को मांदे दे ऐसा को मांदे जरूर करेंगे आज काहां चले गए खल ला चाहिए अज को आख करेंगे तोौई च्छ्च करेंगे तो आज काहाँ है आज तो उनको करना चाहिए, आज हम लोग को की तरह का परदर्शन कर रहे हैं, जिस तरह करोना काल में मोदी जी, कोविड-90 में हम लोग से धाली पिटवा आते थे, आज वही धाली हम लोग को पिटना पर रहा हैं, अपना पेट के चलते इतना काम करवा करके भी मोदी जी करोना काल में हम लोग के लिए कुछ भी नहीं कियें, इतना तक कि डाक्टर लोग को 50-50 लाख रुपया करोना काल में डेट करने पर मिला, लेकिन आसा एतना मड़ गई, अपना जान दे दी, घर-घर घूम के सर्वे की, उसके लिए मोदी सर कुछ नहीं सोच रहे हैं, इतना तक कि आसा पर स्रिफ सोचन किया जा रहा है, आसा को दबाव दे करके काम लिया जा रहा है, यही हम लोग का मांग है, अब हम लोग इस काम से उप गए हैं, लेकिन अब हम लोग बारत तारिक से हम लोग हर्ताल पर हैं आज 17 दिन है और अनिस्चित काल हर्ताल पर रहेंगे नहीं तो सरकार का कोई काम होने देंगे और नहीं करेंगे खुद भूखे मर रहें और बाले बच्चे ले करके हम लोग यहां पीएसी पर धाना दिये हुए हैं आगे आने वालो दिन में और इस्ते भी भारी हर्ताल होगा और एक भी काम हम लोग पीएसी के दम ठप करेंगे उसके बाद चक्का जाम करेंगे मेरा नाम अनिता देवी हुआ